नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना vastu consultant, और हमेशा की तरह से आज के लिए आज आपके लिए फिर से लाया हूं एक नया टॉपिक जिसके बारे में मेरे पास बहुत सारे मेल आए, बहुत सारे रिव्यूज़ मेरे पास आए, लोगों ने अपने कमेंट भी भेजे। साथियों, फिर से बात करेंगे आज फिर पूजा के बारे में, पूजा स्थान के बारे में। कितने हो आपके घर में पूजा स्थान और कितनी हो गॉड की मूर्ति या फोटो और कहाँ कहाँ पर हो पूजा स्थान, आज फिर से इसके बारे में चर्चा करेंगे, क्योंकि लोगों के मन में अभी भी बहुत सारी इतनी भ्रांतियां पैदा हो गई हैं कि वो पूजा स्थान को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। सर, कितने पूजा स्थान बनाए हम, कितने गॉड रखें, ganesh जी की कितनी मूर्ति रखें। आज मैं इसको सबको क्लियर करूंगा और आपको बताऊंगा हर बात के पीछे क्या है छुपा हुआ लॉजिक। चलते रहिए मेरे साथ, बताऊंगा आपको इसके बारे में डिटेल में। नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना vastu consultant, और आज आपको बताऊंगा मैं पूजा स्थान के बारे में कि पूजा स्थान कितने होने चाहिए घर के अंदर और कहाँ नहीं होना चाहिए, कहाँ होना चाहिए, कितनी गॉड की मूर्तियाँ हों। जी हाँ, मेरे पास ढेरों, मेरे पास मेल आए हैं, मेरे पास रिव्यूज़ आए हैं, लोगों ने अपने कमेंट्स भेजे हैं कि सर हमारा घर है और उसमें जो है हमारे घर में दो पूजा स्थान हैं। किसी ने लिखा है हमारा घर है बड़ा सारा और उसमें जो है तीन पूजा स्थान हैं, एक घर में कितने पूजा स्थान होने चाहिए। साथियों, बहुत बड़ी दुविधा रहती है लोगों के मन में पूजा स्थान को लेकर। अब देखिए, पूजा स्थान जो है एक परिवार के हिसाब से डिसाइड करना होता है। ये ऐसा नहीं होता कि आप अपने घर में अगर दो या पाँच या दस, एक आदमी के घर में एक पूजा स्थान है, दूसरे ने अगर अपने घर में दस पूजा स्थान बना लेंगे तो उसको बहुत बड़ा लाभ मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। साथियों, भगवान तो सर्वव्यापी है और इसको जो है हम ये अगर सोचते हैं कि हमारा एक औजार है, एक हथियार है हमारा, जिससे कि हमें सुख मिलना है, तो ये सोचना भी नादानी है, क्योंकि कर्म के बिना दुनिया में कुछ नहीं मिला करता। ये हमारी श्रद्धा, हमारा विश्वास है कि हम गॉड की पूजा करते हैं। साथियों, एक बात का ध्यान रखें, पूजा स्थान घर में कितने हो इसको डिसाइड करने का जो फैक्टर है वो डिसाइड होता है किचन से। एक घर में जितनी भी किचन हो और किचन भी जितनी ऑपरेटिव हो उसके हिसाब से ही पूजा स्थान बना करते हैं। यानी एक घर जिसमें एक किचन है उसमें दो परिवार, तीन परिवार, चार परिवार या कई भाई एक साथ रहते हैं, शादीशुदा हैं, परिवार वाले हैं, लेकिन किचन एक है, तो साथ ही वहाँ पूजा स्थान भी एक ही बनेगा। वहाँ पे दो, तीन, चार पूजा स्थान नहीं बनाने चाहिए। जब कभी आप किचन आगे और बनाते हैं, बंटवारा हो जाता है परिवार का और अपने अपने फ्लोर पर या अपने अपने पोर्शन में लोग रहते हैं, तब किचन बढ़ जाती हैं। जैसे पहले एक किचन थी जब जॉइंट फैमिली थी, उसके बाद जब किचन ज़्यादा बढ़ी, दो हो गई, तीन हो गई, तो उसके हिसाब से हर किसी का अपना अपना पूजा स्थान हो सकता है एक ही कंपाउंड। पूजा स्थान में जितनी कम से कम मूर्तियां हों उतना अच्छा है। बहुत ज़्यादा हैवी पूजा स्थान अच्छे नहीं हुआ करते, क्योंकि हम गृहस्थ आश्रम में रहते हैं, संन्यास आश्रम में नहीं है हम लोग। तो पूजा स्थान में कम से कम मूर्तियाँ हों, एक गॉड की एक ही मूर्ति हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
और अगर हो सके तो सभी जितनी भी मूर्तियां रखते हैं अपने घर के अंदर या फोटो रखते हैं, उनको सबको एक ही लेवल में रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब मैं आपको बताऊंगा कि पूजा स्थान को कहाँ पर नहीं रखना चाहिए। नंबर एक, किसी भी टॉयलेट की दीवार के साथ पूजा स्थान को नहीं रखना चाहिए, नंबर एक। नंबर दो, किसी भी किचन में भी पूजा स्थान को ना रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथियों, किचन को पूजा, किचन में जब है पूजा स्थान हम रखा करते हैं तब होता क्या है कि बहुत बार लोग सोचते हैं कि किचन तो बहुत पवित्र स्थान है, इससे ज़्यादा पवित्र स्थान क्या होगा। लेकिन एक बात वो भूल जाते हैं कि आपका जो गॉड है, जिसकी आपने मूर्ति या फोटो लगाई है, जिसकी आपने पूजा करनी है, उसको चंदन चाहिए, गुलाब चाहिए, उसको अच्छी अच्छी सुगंध चाहिए, उसको प्याज और लहसुन का छौंका नहीं चाहिए, उसको धुआं नहीं चाहिए, उसको चिकनाई नहीं चाहिए। इसलिए आप ध्यान करें कि पूजा स्थान कभी भी किचन में ना रखें। और दूसरी बात एक और भी है जिसको आप कभी नोट नहीं करते, आजकल का जैसा समाज है, जैसे आजकल रिवाज है, जैसे आजकल की जनरेशन आ रही है, साथियों बहुत सारी किचन के अंदर 90% 95% किचन के अंदर जो बर्तन होते हैं रात को खाना खाने के बाद में, डिनर के बाद में आमतौर पे सिंक में पड़े रहते हैं। अब ज़रा सोचिए, जूठे बर्तन सामने पड़े हुए हैं और उधर ही आपने जो है गॉड के लिए वहाँ पे मंदिर बना रखा है, तो भगवान को ये सब नहीं चाहिए। वो झूठे बर्तन देखना पसंद नहीं करेंगे, वो गंदगी देखना पसंद नहीं करेंगे, धुआं नहीं देखना पसंद करेंगे, प्याज लहसुन का छौंका। बहुत बार घर में क्या होता है, किचन में कई बार नॉन वेज भी खाते हैं लोग, वो वो बनाते हैं। तो ये सब चीज़ें अगर देखा जाए तो किचन जो है एक अच्छा माहौल नहीं है किसी भी पूजा स्थान के लिए। मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि मैं कहने को आ, क्या कहना चाहता हूँ और उसको आप उसी तरह से अपने जीवन में उतारेंगे। साथियों, मुझे निदा फाजली की दो लाइनें याद आ रही हैं। रास्ते को भी दोष दे आंखें करता लाल, चप्पल में जो कील है पहले उसे निकाल। तो आप जो है ये मत ढूंढिए कि आपको अगर कोई सुख नहीं मिल रहा है तो गॉड के कारण नहीं मिल रहा है या पूजा स्थान के कारण नहीं मिल रहा है। पहले अपने में झांको, हो सकता है दोष आपके अंदर ही हो। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी बातों को समझ गए होंगे। समझदार को इशारा काफ़ी होता है। और मुझे ऐसा भी लगता है कि आपके मन में पूजा स्थान के बारे में जो सवाल आ रहे थे, आज मैंने उन सब का जवाब भी दिया। इससे पहले मैंने वीडियो डाली थी जो कि पूजा स्थान के बारे में काफ़ी डिटेल में है, उनको भी देख सकते हैं। कोशिश करता हूं कि आपके मन में जितने सवाल भी हों वो सबके सब आपको उसका जवाब मैं दे दूं। साथियों, अगर आपको लगता है कि मेरे वीडियोस बहुत अच्छे होते हैं और आपके काम की बात उसमें आती है और आपके मन में जो जो बातें होती है हर बात का मैं जवाब देता हूँ, लॉजिक बताता हूँ, तो आप मेरे हर वीडियो को शेयर करें, उसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें आज ही, क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर बहुत जल्दी, आने वाले दो चार महीने के अंदर बहुत ज़बरदस्त टॉपिक लूँगा मैं। अगर एक भी टॉपिक आपसे छूट गया तो समझिए कि मतलब आपसे बहुत कुछ छूट जाएगा। अगले वीडियो में फिर से आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए दें इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू, टेक केयर।